Hello students, this is Tanusri. तो आज हम शुरू करेंगे exercise 8.4 से क्वेश्चन नंबर 4 और क्वेश्चन नंबर 5। तो चलो शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 देखो, express as kilometre using decimals. अच्छा, नीचे देखो ए पार्ट में है 8 मीटर, तो मीटर में दिया हुआ है, हमें किलोमीटर में कन्वर्ट करना है डेसिमल को यूज़ करके, मतलब जो आंसर आएगा वो पॉइंट में आएगा। अच्छा, तो ये करने से पहले हमें ये याद रखना है, है ना। तो ये क्या है, ये जो यूनिट कन्वर्शन के लिए मैट्रिक मेजर्स का टेबल है वो है। तो सिर्फ हमें याद रखना है ये, तो हम इजीली कोई भी एक यूनिट को और एक यूनिट में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो देखो हमें याद रखना है kilo, hecto, deca, metre, deci, centi, milli, ऐसे याद रखना है। और यहाँ पे मीटर में है, है ना, किलोमीटर मीटर में है, तो हम ऐसे मानेंगे kilometre, hectometre, decametre, metre, decimetre, centimetre, millimetre, ऐसे हम मानेंगे। अच्छा, तो देखो लेफ्ट साइड से राइट साइड की तरफ जब यूनिट कन्वर्शन होगा, यूनिट कन्वर्ट होगा तो मल्टीप्लाई करना होता है, और जब राइट साइड से लेफ्ट साइड की तरफ जब यूनिट कन्वर्शन होगा तो क्या करना होता है, डिवाइड करना होता है। अच्छा, यहाँ पे देखो मीटर में है तो मीटर से किलोमीटर में कन्वर्ट करना है, तो मीटर है यहाँ पे तो मीटर से किलोमीटर की तरफ कन्वर्ट करना है। तो देखो राइट साइड से लेफ्ट साइड की तरफ यूनिट को कन्वर्ट करना है, तो क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। अच्छा, और कौन सा नंबर से डिवाइड होगा, टेन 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 ऐसे करके हम मानते हैं। तो यहाँ पे देखो हम मानेंगे मीटर की जगह में वन मानेंगे और फिर ज़ीरो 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 ऐसे मानेंगे, मतलब ये उल्टा थाउजेंड है पर इसको मान लो ये थाउजेंड है, तो थाउजेंड से डिवाइड करना है, ऐसे हमें मान लेना है। अच्छा, तो देखो हम क्या करेंगे, तो मीटर है तो मीटर से किलोमीटर में हम कन्वर्ट करेंगे तो थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे, यही करना है, ठीक है। तो एट अपॉन थाउजेंड किलोमीटर हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, ठीक है। या तो ऐसे कर सकते हो या तो ऐसे कर सकते हो। देखो मीटर और किलोमीटर का जो रिलेशन है वो भी हम देख लेते हैं। वन किलोमीटर मतलब थाउजेंड मीटर, ठीक है, वन किलोमीटर मतलब थाउजेंड मीटर होता है हमेशा। तो देखो थाउजेंड मीटर से वन किलोमीटर बन रहा है, है ना, थाउजेंड मीटर से वन किलोमीटर बन रहा है, तो वन मीटर मतलब क्या होगा, तो ये कम है तो डिवाइड हो जाएगा one divided by thousand kilometre. तो यही है रिलेशन, ठीक है, मीटर और किलोमीटर का ये है रिलेशन। तो वन मीटर मतलब इतना किलोमीटर, तो ऐसे लिख सकते हो वन मीटर मतलब इतना किलोमीटर, तो एट मीटर मतलब कितना किलोमीटर हो जाएगा। देखो one upon thousand into eight kilometre, तो क्या हो जाएगा, eight into one eight अपॉन थाउजेंड किलोमीटर, देखो यही आएगा, ठीक है। तो ऐसे कर सकते हो, ये थोड़ा लेंदी होगा, और नहीं तो ऐसे शॉर्ट में कर सकते हो, थाउजेंड से डिवाइड कर दो तो हो जाएगा, ठीक है। अभी इसको हमें क्या करना है, देखो नीचे थाउजेंड है तो क्या हो जाएगा, ये ये डेसिमल में कन्वर्ट होगा, ये भी पॉइंट में कन्वर्ट हो सकता है या डेसिमल, ठीक है, तो कर सकते हो। तो ऐसे करके भी कर सकते हो या तो ऐसे करके कर लो। अच्छा अभी देखो, अभी हम क्या करेंगे, इसको पॉइंट में लिखेंगे। तो फर्स्ट हम नंबर को लिखते हैं एट। अभी नीचे कितना ज़ीरो है, वन टू थ्री, तो थ्री ज़ीरो है, मतलब राइट साइड से थ्री डिजिट छोड़ के पॉइंट हो जाएगा। तो देखो वन डिजिट और दो डिजिट नहीं है तो कुछ नहीं है तो ज़ीरो कर देंगे, और एक डिजिट ज़ीरो, तो राइट साइड से थ्री डिजिट छोड़ के हो जाएगा पॉइंट। तो यहाँ पे ज़ीरो दे देंगे, zero point zero zero eight kilometre, ठीक है। तो यहाँ पे भी सेम कर सकते हो, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा ये। तो मीटर से किलोमीटर में हम ऐसे कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो ये देख के अगर करो तो जल्दी हो जाएगा, इजी हो जाएगा। अच्छा, तो ये था ए पार्ट। अभी हम नेक्स्ट बी पार्ट देखेंगे। नेक्स्ट देखो यहाँ पे है 88 मीटर, तो इसको किलोमीटर में कन्वर्ट करना है। तो हम कैसे करेंगे, तो मीटर से किलोमीटर में कन्वर्ट करने के लिए हमें थाउजेंड से डिवाइड करना है। तो हम थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे, तो 88 डिवाइडेड बाई थाउजेंड किलोमीटर हो जाएगा। अच्छा, अभी देखो नीचे थाउजेंड है तो इसको हम पॉइंट में लिख सकते हैं। तो फर्स्ट हम नंबर को लिख लेते हैं 88। अभी देखो नीचे कितना ज़ीरो है, वन टू थ्री, तो थ्री ज़ीरो है, तो राइट साइड से थ्री डिजिट छोड़ के पॉइंट हो जाएगा। तो राइट साइड से हम काउंट करेंगे वन डिजिट, टू डिजिट और एक डिजिट होगा तो कुछ नहीं है तो हम ज़ीरो दे देंगे। तो राइट साइड से one two three, three digit छोड़ के पॉइंट हो जाएगा और यहाँ पे हम ज़ीरो दे देंगे, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट एट हो जाएगा। देखो पॉइंट ज़ीरो एट एट इतना भी रख सकते हो, ठीक है, ये भी करेक्ट है, पर ज़ीरो दे सकते हो तो अच्छा लगता है, यही है। तो zero point zero eight eight kilometre हो जाएगा, ठीक है। तो ये था बी पार्ट का आंसर। अभी हम नेक्स्ट सी पार्ट देखेंगे। नेक्स्ट देखो इतना मीटर है, इसको हमें किलोमीटर में कन्वर्ट करना है। अच्छा, तो हम क्या करेंगे, थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे। तो हम लिख लेंगे, तो डिवाइडेड बाई थाउजेंड कर देंगे, तो ये हो जाएगा किलोमीटर, ठीक है। अच्छा, अभी हम क्या करेंगे, हम पॉइंट में लिखेंगे, नीचे थाउजेंड है। अच्छा, तो फर्स्ट हम नंबर को लिख लेते हैं, ऐसे लिख लेंगे। अभी देखो नीचे कितना ज़ीरो है, थ्री ज़ीरो है, तो राइट साइड से थ्री डिजिट छोड़ के पॉइंट होगा। तो one digit, two digit, three digit, तो राइट साइड से थ्री डिजिट छोड़ के पॉइंट हो जाएगा। तो eight point eight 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 किलोमीटर। तो ये हो जाएगा आंसर। तो ऐसे करना है। तो ये था सी पार्ट। अभी हम नेक्स्ट डी पार्ट देखेंगे। नेक्स्ट देखो 70 किलोमीटर 5 मीटर है, तो हमें क्या करना है, किलोमीटर में कन्वर्ट करना है, सेम यूनिट में करना है, ठीक है, किलोमीटर में। तो देखो 70 किलोमीटर है तो किलोमीटर चेंज नहीं होगा, 5 मीटर है तो 5 मीटर को हम क्या करेंगे, किलोमीटर में चेंज करेंगे और फिर दो यूनिट सेम हो जाएगा तो वो दो नंबर हम क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, यही करना है। अच्छा, तो फर्स्ट हम लिखेंगे 70 किलोमीटर प्लस कर देंगे क्योंकि 5 मीटर को हम किलोमीटर में लिखेंगे, ठीक है, और फिर ऐड करेंगे। अच्छा, 5 मीटर है तो मीटर से किलोमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो क्या करेंगे, 5 अपॉन थाउजेंड, मतलब 5 डिवाइडेड बाई थाउजेंड ये कर देंगे, है ना, 5 डिवाइडेड बाई थाउजेंड किलोमीटर हो जाएगा। अच्छा, अभी देखो, अभी हम लिखेंगे ये 70 किलोमीटर प्लस, तो इसको हम क्या कर सकते हैं, 5 अपॉन थाउजेंड है, नीचे थाउजेंड है तो इसको हम पॉइंट में लिख सकते हैं। तो 5 फर्स्ट लिख लेते हैं। अभी देखो नीचे कितना ज़ीरो है, 1 2 3, 3 ज़ीरो है, तो राइट साइड से 3 डिजिट छोड़ के पॉइंट होगा, तो 1 डिजिट और कुछ नहीं है ज़ीरो हो जाएगा, और कुछ नहीं है ज़ीरो हो जाएगा, तो राइट साइड से 3 डिजिट छोड़ के पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पे प्लस दे देते हैं और ज़ीरो दे देते हैं, 0.005 इतना किलोमीटर। तो ऐसे हम पॉइंट में लिखेंगे। अच्छा, अभी देखो, अभी किलोमीटर किलोमीटर है ना ये, और इसको हम क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं, ऐड कर देंगे। अच्छा, तो देखो ये होल नंबर है, तो होल नंबर को हम कैसे लिखते हैं, 70.0 ऐसे लिख सकते हैं। अच्छा, अभी देखो ये है 0.005, तो पॉइंट के नीचे पॉइंट दे दो, 0.005, तो 0 0 5, तो पॉइंट के राइट साइड में कितना डिजिट है, 1 2 3, 3 डिजिट है, तो यहाँ पे भी पॉइंट के राइट साइड में हम 3 डिजिट कर लेते हैं, तो कुछ नहीं है 0 0 दे देते हैं, तो प्लस करने में इजी हो जाएगा। तो अभी ऐड कर दो, 0 plus 5 5, 0 plus 0 0, 0 plus 0 0, point हो जाएगा, 0 प्लस 0 0 7 हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 70.005 किलोमीटर, ठीक है। तो ऐसे करना है। तो ये था क्वेश्चन नंबर 4। अभी हम क्वेश्चन नंबर 5 देखेंगे।
क्वेश्चन नंबर 5 देखो, express as K G using decimals. तो देखो ए पार्ट में है 2 ग्राम, तो शॉर्ट में है जी, तो 2 ग्राम ग्राम में है तो ग्राम को हमें किलोग्राम में कन्वर्ट करना है, के जी मतलब किलोग्राम, तो ग्राम से किलोग्राम में कन्वर्ट करना है डेसिमल को यूज़ करके, मतलब पॉइंट में आएगा आंसर। तो देखो यूनिट कन्वर्शन का जो है ये, ये हम याद रखेंगे, तो हम कोई भी एक यूनिट को और एक यूनिट में कन्वर्ट कर सकते हैं इजीली। तो यहाँ पे हम देखो, यहाँ पे यूनिट है ग्राम, ग्राम में किलोग्राम, ग्राम, ठीक है, मीटर में नहीं है। तो जब मीटर में रहेगा तो हम किलोमीटर, हेक्टोमीटर, डेकामीटर, मीटर ऐसे हम मानेंगे, और यहाँ पे ग्राम में है तो हम ऐसे मानेंगे किलोग्राम, हेक्टोग्राम, डेकाग्राम, ग्राम, यहाँ पे ग्राम हो जाएगा। अगर मीटर रहा तो मीटर हो जाएगा, ग्राम रहा तो ग्राम हो जाएगा, अगर अदर यूनिट रहा तो वो हो जाएगा, ऐसे हमें मानना है। तो kilogram, hectogram, decagram, gram, decigram, centigram, milligram, तो ये हो जाएगा। सिर्फ हमें याद रखना है किलो, हेक्टो, डेका, यहाँ पे अगर मीटर रहा तो मीटर, डेसी, सेंटी, मिली, अभी, अ, यूनिट जो रहेगा वो हम लगा देंगे किलोग्राम या किलोमीटर, हेक्टोग्राम, हेक्टोमीटर, ऐसे ऐसे होगा, ठीक है। अच्छा, तो देखो यहाँ पे भी सेम है, जब लेफ्ट साइड से राइट साइड के तरफ यूनिट कन्वर्शन होगा तो मल्टीप्लाई करना होगा, और जब राइट साइड से लेफ्ट साइड की तरफ यूनिट कन्वर्शन होगा तो डिवाइड होगा, सेम है। और टेन टेन करके ऐसे ही होता है। अच्छा, तो ग्राम से किलोग्राम, तो देखो ग्राम से किलोग्राम में कन्वर्ट होगा तो क्या होगा, राइट साइड से लेफ्ट साइड की तरफ यूनिट कन्वर्ट होगा तो डिवाइड होगा। और कौन सा नंबर से, देखो ग्राम की जगह हम 1 मानेंगे और 0 0 0, तो ये उल्टा 1000 है तो मान लो ये 1000 है, ठीक है, 1000 ऐसे होगा। तो 1000 से हमें डिवाइड करना है बस। तो 2 ग्राम, ग्राम है तो किलोग्राम में हम कन्वर्ट करेंगे तो 1000 से डिवाइड कर देंगे, 2 डिवाइडेड बाई 1000 किलोग्राम, इतना ही करना है। या तो जो रिलेशन है वो भी हम देख लेते हैं, 1 के जी मतलब 1000 ग्राम, 1 K G is equal to 1000 gram, तो 1000 ग्राम से बनता है 1 के जी, ठीक है, ऐसे हम लिख सकते हैं ना। तो 1 ग्राम क्या हो जाएगा, 1 डिवाइडेड बाई 1000 के जी, तो ग्राम और के जी का ये है रिलेशन, तो ये यूज़ करके कर सकते हो। तो 1 ग्राम मतलब इतना के जी, तो 2 ग्राम मतलब क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, 2 इंटू वन अपॉन थाउजेंड मतलब 2 अपॉन थाउजेंड के जी, इतना हो जाएगा। अभी इसको डेसिमल में लिख सकते हो।
तो यहाँ पे हम कर देंगे, तो ऐसे कर सकते हो या तो ऐसे सिंपली कर दो। अच्छा, तो नीचे थाउजेंड है तो हम क्या करेंगे, डेसिमल में लिखेंगे। तो फर्स्ट हम नंबर को लिखते हैं टू। अभी नीचे कितना ज़ीरो है, वन टू थ्री, तो राइट साइड से थ्री डिजिट छोड़ के, तो वन डिजिट कुछ नहीं है ज़ीरो, कुछ नहीं है ज़ीरो, तो राइट साइड से थ्री डिजिट छोड़ के पॉइंट हो जाएगा। और यहाँ पे हम ज़ीरो दे देंगे, zero point zero zero two K G, तो ये हो जाएगा आंसर। ठीक है, तो इसको भी कर सकते हो पॉइंट में, ऐसे कर सकते हो या ऐसे करो। तो ये था ए पार्ट का आंसर। अभी हम नेक्स्ट बी पार्ट देखेंगे। नेक्स्ट देखो यहाँ पे है हंड्रेड ग्राम, तो इसको किलोग्राम में कन्वर्ट करना है। अच्छा, तो हम क्या करेंगे, ग्राम से किलोग्राम में कन्वर्ट करेंगे तो थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे, तो हंड्रेड डिवाइडेड बाई थाउजेंड इतना केजी ये हो जाएगा। ठीक है, तो अभी हम पॉइंट में लिख सकते हैं। अच्छा, तो देखो हंड्रेड है तो फर्स्ट हम नंबर को लिख लेते हैं। ये दो तरीके से निकाल सकते हो, तो मैं पहले ये दिखाती हूँ और फिर दूसरे तरीका भी दिखा दूँगी। अच्छा, तो देखो हंड्रेड ऐसे हम लिख लेंगे नंबर को। अभी नीचे कितना ज़ीरो है, one two three, three zero है, तो मतलब राइट साइड से थ्री डिजिट छोड़ के पॉइंट हो जाएगा। तो zero point one zero zero K G इतना लिख सकते हो, ऐसे लिख सकते हो ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो ज़ीरो, पर पॉइंट के राइट साइड में ये ज़ीरो का कोई वैल्यू नहीं है, कोई वैल्यू नहीं है, तो ये ऐसे काट सकते हो, वैल्यू नहीं होता है। तो इसको हम लिख सकते हैं zero point one K G, zero point one zero zero K G रख सकते हो, पर ज़ीरो का कोई वैल्यू नहीं होता है, तो ज़ीरो पॉइंट वन के जी ऐसे लिख सकते हो। ठीक है, या तो देखो इसको ऐसे कर सकते थे, देखो हंड्रेड डिवाइडेड बाई थाउजेंड इतना के जी। अभी देखो ऊपर नीचे एक ज़ीरो है तो हम एक ज़ीरो एक ज़ीरो कैंसिल कर देंगे ऊपर नीचे। देखो और एक ज़ीरो है, नीचे भी और एक ज़ीरो है, तो एक ज़ीरो एक ज़ीरो कैंसिल कर देंगे, है ना। तो देखो ऊपर दो ज़ीरो नीचे दो ज़ीरो है, तो ऐसे हम कैंसिल कर सकते हैं। ठीक है, अच्छा तो क्या हो जाएगा, देखो वन अपॉन टेन, तो इसको हम पॉइंट में लिख सकते हैं। तो वन हम लिख देते हैं, नीचे कितना ज़ीरो है, एक ज़ीरो है, तो राइट साइड से वन डिजिट छोड़ के पॉइंट हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट वन के जी। तो आंसर यही आएगा। ठीक है, तो या तो ऐसे ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल करके कर सकते हो, या तो ऐसे पॉइंट पहले कर दो फिर ज़ीरो काट सकते हो। ठीक है, दोनों ही तरीका राइट है, तो कोई भी एक तरीके से कर सकते हो। अच्छा, तो ये था बी पार्ट। अभी हम नेक्स्ट सी पार्ट देखेंगे। नेक्स्ट देखो, अच्छा इतना ग्राम है तो हम केजी में कन्वर्ट करेंगे तो थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे, तो three seven five zero divided by thousand के जी हो जाएगा। अच्छा अभी देखो तो अभी हम क्या कर सकते हैं, देखो जब ऊपर नीचे ज़ीरो ज़ीरो ऐसे रहेगा ना तो हम कैंसिल कर सकते हैं, ठीक है। तो कैंसिल कर सकते हो, ऊपर एक ज़ीरो नीचे एक ज़ीरो है तो ऐसे हम कैंसिल कर सकते हैं। तो अभी हम पॉइंट में लिख सकते हैं। देखो ऊपर जो नंबर है वो लिख लेते हैं 375। अभी नीचे देखो कितना ज़ीरो है, दो ज़ीरो है, तो राइट साइड से दो डिजिट छोड़ के पॉइंट लिख दो, तो इतना केजी हो जाएगा, तो 3.75 केजी हो जाएगा। तो अभी हम नेक्स्ट डी पार्ट देखेंगे। नेक्स्ट देखो 5 के जी एट ग्राम। अच्छा तो केजी और ग्राम में है, हमें कन्वर्ट करना है केजी में, सेम यूनिट में करना है केजी में। अच्छा तो देखो 5 केजी जो है वो सेम रहेगा, 8 ग्राम को हम क्या करेंगे केजी में कन्वर्ट करेंगे और फिर दो यूनिट सेम हो जाएगा तो हम ऐड कर देंगे। अच्छा तो देखो यहाँ पे 5 केजी जो है वो हम सेम रखेंगे, है ना, 5 केजी सेम होगा। अच्छा अभी देखो 8 ग्राम है तो हम प्लस कर देंगे, 8 ग्राम को हम कन्वर्ट करेंगे केजी में। अच्छा तो क्या होगा, ग्राम से केजी में कन्वर्ट करेंगे तो 1000 से डिवाइड कर देंगे, 8 डिवाइडेड बाई 1000 केजी हो जाएगा। अच्छा अभी हम क्या करेंगे, 5 केजी प्लस, अच्छा तो नीचे देखो 1000 है तो इसको हम पॉइंट में लिख सकते हैं। तो फर्स्ट हम 8 लिख लेते हैं। अभी कितना ज़ीरो है नीचे, 1 2 3 0 है, तो राइट साइड से 1 2 3, तो 3 डिजिट छोड़ के पॉइंट हो जाएगा 0.008 केजी। तो देखो यूनिट सेम है तो इसको हम ऐड करेंगे। अच्छा तो देखो ये है होल नंबर, ये है डेसिमल नंबर। तो होल नंबर को हम लिख सकते हैं 5.0 ऐसे लिख सकते हैं। तो नीचे देखो यहाँ पे 0.008, तो नीचे यहाँ पे पॉइंट के नीचे पॉइंट हो जाएगा 0.008, 008 ऐसे लिख देंगे। तो अभी देखो पॉइंट के राइट साइड में 3 डिजिट है, तो यहाँ पे भी पॉइंट के राइट साइड में 3 डिजिट कर लेंगे, तो 0 0 0 कर लेंगे, कुछ नहीं है 0 कर दो। तो अभी हम ऐड करेंगे, 0 प्लस 8 8, 0 प्लस 0 0, 0 प्लस 0 0, पॉइंट हो जाएगा 5 प्लस 0 5, तो हो जाएगा 5.008 केजी। तो ये हो जाएगा आंसर। तो ऐसे करना है। तो ये था डी पार्ट। अभी हम नेक्स्ट डी पार्ट देखेंगे। नेक्स्ट देखो 26 के जी 50 ग्राम है, तो हमें केजी में कन्वर्ट करना है। तो देखो ये तो केजी में ही है तो इसको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, ये ग्राम में है, इसको हम चेंज करेंगे केजी में कन्वर्ट करेंगे और फिर सेम यूनिट हो जाएगा तो तब हम ऐड कर देंगे। अच्छा तो देखो 26 के जी जो है ये हम लिख देंगे ऐसे, अभी प्लस लिख देंगे 50 ग्राम को हम केजी में लिखेंगे, तो 50 ग्राम को केजी में हम लिखेंगे तो 50 डिवाइडेड बाई 1000 हो जाएगा।
तो ये हो जाएगा के जी। अच्छा, अभी 26 के जी, तो इसको हम क्या कर सकते हैं, इसको हम पॉइंट में लिख सकते हैं, नीचे थाउजेंड है तो देखो ऊपर नीचे तो एक ज़ीरो एक ज़ीरो है तो कैंसिल कर सकते हो, यहाँ पे ही कैंसिल कर सकते हो, तो एक ज़ीरो एक ज़ीरो हम ऐसे कैंसिल कर लेंगे। अभी हम पॉइंट में लिखेंगे तो फर्स्ट हम नंबर को लिखते हैं फाइव, नीचे देखो कितना ज़ीरो है, दो ज़ीरो है, तो राइट साइड से टू डिजिट छोड़ के पॉइंट होगा, तो एक डिजिट और एक डिजिट कुछ नहीं है तो ज़ीरो हो जाएगा, पॉइंट हो जाएगा, राइट साइड से टू डिजिट छोड़ के पॉइंट हो जाएगा, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव के जी ये हो जाएगा। अभी देखो, अभी हम ऐड करेंगे। अच्छा, ये है होल नंबर, तो होल नंबर को हम फर्स्ट लिखेंगे, तो होल नंबर को हम कैसे लिख सकते हैं, ट्वेंटी सिक्स पॉइंट ज़ीरो ऐसे लिख सकते हैं। ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव है तो पॉइंट के नीचे पॉइंट आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव। तो अभी पॉइंट के राइट साइड में कितना डिजिट है, यहाँ पे दो डिजिट है, तो यहाँ पे भी हम दो डिजिट कर देंगे ज़ीरो करके। अभी हम ऐड करेंगे, zero plus five five, zero plus zero zero point six plus zero six two हो जाएगा, तो ये हो जाएगा twenty six point zero five K G, ये हो जाएगा आंसर। ठीक है, तो ऐसे हमें करना है। तो ये था exercise 8.4 का Part-3 और नेक्स्ट वीडियो में हम exercise 8.5 स्टार्ट करेंगे।